Hello friends, hi, this is Mahesh. Welcome back to our channel once again. If you are new then don't forget to hit the subscribe button. And friends, यहाँ पे जो बेल बटन दिखाई दे रहा है यहाँ पे ज़रूर ऑल सिलेक्ट कीजिएगा, मतलब जब भी कोई हम लोग नया वीडियो अपलोड करें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। So let's get into the topic. So friend, our today's topic is inside candle strategy. Friends, ये जो स्ट्रैटेजी है इसका एक कैरेक्टरिस्टिक है। ये स्ट्रैटेजी आप कहीं पे भी लगा सकते हो, भले वो निफ्टी हो, BANKNIFTY मतलब इंडेक्स रहे या फ्यूचर रहे, स्टॉक के फ्यूचर हो या फिर आपकी करेंसी हो, कमोडिटी हो, कहीं पे भी ये स्ट्रेटेजी यूज कर, कर सकते हैं because this strategy based on the price action. तो इसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और नाइस कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट है आप लोगों को स्ट्रेटेजी पता भी होगी, लेकिन I am telling you some insight. तो ऐसे कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाए और जिस जनरली इसे कोई डिस्कस करता नहीं है। तो let's get into the topic. So first of all, अगर आप बिगिनर हो तो मैं आपको छोटे से जो टॉपिक है वो क्लियर कर देता हूँ। इनसाइड कैंडल मतलब क्या होती है, जो भी आप एक टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर रहे हो उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में यहाँ पे एक कैंडल बनती है। तो ये कैंडल जो है, this candle is called as big candle, या इसे और एक नाम है that is called as mother candle. तो इस कैंडल के अंदर इनसाइड और एक कैंडल का फॉर्मेशन हो जाता है, मतलब इस हाई और लो को टच नहीं, मतलब टच कर सकते हैं बट इस हाई और लो के अंदर में एक कैंडल बननी चाहिए। So basically we can say that this is inside bar pattern. अब इसको ट्रेड कैसे करते हैं, देखो एंट्री कहाँ करते हैं। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो इनसाइड कैंडल बनी हुई है, जो यहाँ मार्क करके बताया हम लोगों ने, ये जो इनसाइड कैंडल बनी हुई है इसका कलर मैटर करता है क्या? एक्चुअली बिल्कुल नहीं। ये अगर ग्रीन रहे, यहाँ पे ग्रीन है, इवन ये रेड भी होता तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, colour doesn't matter. Inside bar का कोई भी कलर रहे, बेरिश रहे, बुलिश रहे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, बट ये जो मदर कैंडल है ना, इसका कलर या फिर ये जो कौन सी कैंडल है इस पर बहुत कुछ इंपॉर्टेंट है। वैसे जो स्टैंडर्ड है वो है कि अगर ये रेड कलर की कैंडल है, मतलब ये बेरिश टाइप ऑफ कैंडल है, तो यहाँ पे इसके नीचे, लो के नीचे जब भी कोई, आ, मतलब प्राइस एग्जीक्यूट होगी तो हम, हम यहाँ पे सेल साइड की एंट्री ले सकते हैं। So we can sell here. आपकी एंट्री यहाँ पे होगी, आपका स्टॉप लॉस जो स्टैंडर्ड है वो यहाँ पे होना चाहिए। But friends, I am going to suggest you, इतना बड़ा एसएल आप निफ्टी और BANKNIFTY में लगाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो सिंपली आपका जो एसएल होगा वो आप सिंपल, अगर आप यहाँ पे एंट्री करते हो, if your entry is here, तो आपका जो स्टॉप लॉस है ये जो inside bar होगा ना, इसके थोड़ा सा ऊपर आप आपका एसएल प्लेस कर सकते हो। अब कभी-कभी क्या होता है, ये जो मदर कैंडल है ये छोटी बनती है और इनसाइड कैंडल भी उसके अंदर बन जाती है। अगर ये मदर कैंडल छोटी है तो आप फिर इसका स्टॉप लॉस सिलेक्ट कर सकते हो, but if the mother candle is sufficiently big तो आपका एसएल जो है इसके ऊपर लगाना चाहिए, ये ज़्यादा कन्वीनियंट होता है, आपको रिस्क रिवॉर्ड अच्छा मिलेगा। तो अभी ये तो हो गया हमारे एंट्री की बात, हम इसे सेल साइड में एंट्री करेंगे। वैसे अगर ये मदर कैंडल बुलिश है तो फिर हम लोग यहाँ पे अपसाइड के लिए ट्रेड करते हैं, हम लोग यहाँ बाय करके चलते हैं, हमारा stop loss according to us, हम लोग स्टॉप लॉस इस जो inside bar है इसके नीचे हम लोग प्लेस कर देते हैं। अब इसका जो बेसिकली टारगेट होता है, ये कैंडल का हाई और लो के बीच का जो डिस्टेंस है, this is nothing but a range. तो जितना ये ओरिजिनल स्टॉप लॉस है इतना ही नीचे इसके आपका टारगेट होना चाहिए, मतलब one is to one. But हम हमारा स्टॉप लॉस नीचे करते हैं तो आपको यहाँ से one is to one point five to one is to two के रिस्क रिवॉर्ड यहाँ से मिल सकते हैं। और इसकी जो एक्यूरेसी है फ्रेंड्स ये ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट है और मैं जो चीज़ें बताऊंगा इसको आप फॉलो करोगे तो आपकी एक्यूरेसी और बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक सा inside bar कैंडल का, मतलब ये जो inside bar पैटर्न है इसको कैसे ट्रेड करते हैं। अब दूसरी एक चीज़ हम लोगों को डिस्कस करना है कि अगर जैसे मान लो ये बुलिश कैंडल है और इसके ऊपर जब जाएगा तब हम बाय कर देते हैं, लेकिन अगर ये जो रेड कैंडल बनने के बाद इसने नीचे के साइड में ब्रेकडाउन कर दिया तो हम यहाँ पे सेल कर सकते हैं या नहीं। तो देखो फ्रेंड्स, सेल तो हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं, बट आप इस समय पे आपकी जो क्वांटिटी वो रिड्यूस होनी चाहिए और आप लोगों को देखना चाहिए कि अकॉर्डिंग टू प्राइस एक्शन हम कौन से जगह पे यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं मदर कैंडल को। तो ये सारी चीज़ें मैं आगे आप लोगों को डिस्कस करता हूँ और ये सारी चीज़ों को मैं आपको एग्जाम्पल पे ज़रिए मतलब निफ्टी और BANKNIFTY में सारी चीज़ें बताऊंगा। तो जो हमारे सीक्रेट्स है वो हम लोगों को समझने हैं कि जो मदर कैंडल है, <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, ये जो मदर कैंडल है इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो जनरली कोई इसके बारे में बात नहीं करता। एक है स्ट्रेंथ और दूसरा है प्लेसमेंट। जब भी कोई पैटर्न बन रहा है, अगर स्टॉक ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे ये अप ट्रेंड में स्टॉक है, तो यहाँ पे ये जो पहली बात है कि ये जो प्लेसमेंट है ये कहाँ पे हो रहा है। तो रेजिस्टेंस पे अगर कोई ये मदर कैंडल और ये inside bar पैटर्न बन रहा है तो हम लोग इसे ज़रूर ट्रेड कर सकते हैं बेरिश साइड में। अगर सपोर्ट पे आके ट्रेड बन रहा है तो हम लोग यहाँ पे पॉजिटिव बन के इसको ऊपर के डायरेक्शन में ट्रेड कर सकते हैं, सिंपल। दूसरी चीज़ जो है स्ट्रेंथ। अब यहाँ पे देखोगे तो ये जो कैंडल है कंप्लीटली बियरिश कैंडल है। कभी-कभी क्या होता है, इवन रेड कैंडल आपको दिखाई देगी, लेकिन ये जो रेड कैंडल होगी इस टाइप की रहेगी। अब यहाँ पे देखोगे इसका ओपन होगा, यहाँ पे लो होगा ये, और ये जो ओपन ये और क्लोजिंग ये, लो पॉइंट ये और हाई पॉइंट ये। तो इसमें अगर आप देखोगे भले ये रेड कैंडल है, लेकिन आप यहाँ देखोगे सेलर्स ने इसे नीचे लाने की कोशिश किया, लेकिन बायर्स फिर ऊपर लेके गए। कैंडल तो रेड है, ठीक है, क्योंकि क्लोजिंग प्राइस जो होगी ये वाली, ये ओपनिंग से नीचे है, बट यहाँ पे स्ट्रेंथ आप देखोगे तो ये बेरिश कैंडल नहीं है, ठीक है। तो ऐसे कैंडल के अंदर अगर इनसाइड कैंडल बनता है और आप नीचे के साइड में ट्रेड करते हो तो थोड़ा संभल के ट्रेड करना चाहिए, ठीक है। तो ये एक स्ट्रेंथ और प्लेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको चार्ट पे और चीज़ें बताऊंगा। दूसरी है inside bar प्रोपोर्शन। जो इनसाइड कैंडल बनती है ना, इसका जो प्रोपोर्शन है, अभी आप देखोगे इसकी जो लेंथ है या फिर इसकी जो रेंज है मदर कैंडल की और इसकी रेंज देखो तो ये ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है। कभी कभी क्या होता है ना, ये ये कैंडल इतनी बड़ी हो जाती है इस टाइप की, तो ऑलमोस्ट एटी नाइन्टी परसेंट होती है। तो ये हमेशा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि inside bar प्रोपोर्शन क्या होता है, मैं आपको और एग्जांपल से आगे बताता हूँ।
जनरली जब आपको वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड मिलता है, जब आप स्टार्ट कर रहे हो इस स्ट्रेटेजी को, तो आपने thirty two fifty percent profit आप लोगों का बुक करना चाहिए। और जनरली यहाँ पे अगर आप ट्रेड करते हो तो कोई भी स्टॉक ऐसे ट्रेड नहीं करने चाहिए जो जनरली मूवमेंट ज़्यादा नहीं करते। अगर आप आईटीसी को ट्रेड करोगे तो ये स्ट्रेटेजी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आप लोगों को नहीं होगी, क्योंकि आपको जो स्टॉक चाहिए वो मोमेंटम या मूवमेंट मतलब हाई बीटा स्टॉक चाहिए जो मूवमेंट अच्छी करते हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पे टाइम फ्रेम हम लोग क्या यूज़ करेंगे। देखो, अगर आप पोजिशनली यूज़ करते हो तो आप basically one day time frame कर सकते हो, या कोई भी जो लॉन्गर वन वीक का वन मंथ का नहीं बोल रहा हूँ, वन डे या फिर फोर आवर ऐसा टाइम फ्रेम आप यूज़ कर सकते हो पोजिशनल के लिए। अगर आप सिंपली इंट्राडे करना चाहते हो, वो निफ्टी रहे, BANKNIFTY रहे या स्टॉक्स रहे, तो आपके लिए बेस्ट टाइम फ्रेम है जो फिफ्टीन मिनट्स। काफ़ी लोग ये भी कहते हैं या फिर यूज़ भी करते हैं फाइव मिनट्स में, बट एट द इनिशियली या बिगिनिंग पे आप फाइव मिनट बिल्कुल यूज़ मत करो, और आगे भी फाइव मिनट में आपको बहुत सारे फेक एंट्रीज मिल जाएंगी जहाँ पे आपके स्टॉप लॉस मतलब रैंडमली हिट होंगे और उस वजह से आपकी एक्यूरेसी कम होगी, तो और नॉइज भी बढ़ा रहेगा। तो fifteen minute time frame is the best time frame to use this particular strategy. अब देखो, यहाँ पे हम लोग लॉजिक समझते हैं कि यहाँ पे हम लोगों को ये ट्रेड क्यों करना है। अभी यहाँ पे देखते हैं तो ये ओपन है और ये क्लोज है, ये कोई तो भी एक स्क्रिप्ट है या स्टॉक है जिसका ओपन और क्लोज है। जब इसने ये कंटिन्यू पाथ बनाया तो इसका एक हाई लगा और इसका लो लगा, तो ये जो यहाँ से यहाँ तक जो मूवमेंट है that is called as range. This is shown by the candle high point and low point. तो इसके अंदर जब एक कैंडल बन जाती है तो ये कैंडल बनती क्यों नहीं है? देखो, जनरली जब स्टॉक एक अपसाइड मूव करता है तो उसके बाद में क्या होता है ना, एक थोड़े टाइम फ्रेम के लिए स्टॉक कंसोलिडेट हो जाता है, तो एक बॉक्स पैटर्न बना बनता है या रेक्टेंगल पैटर्न भी हम इसे कहते हैं। जब ये फिर से ब्रेकआउट होता है तो नए बायर्स एंट्री करते हैं और फिर एक इंपल्स मूव हम लोगों को मिलती है। तो यहाँ क्या एक इंपल्स मूव हुआ, फिर कंसोलिडेशन फेज हुआ, फिर एक इंपल्स मूव हुआ। तो जनरली ऐसे स्टॉक नीचे जब आता है तब भी ऐसी मूवमेंट होती है, नीचे आ रहा है तो यहाँ पे फिर कंसोलिडेशन में जाएगा और फिर नीचे की न्यू जर्नी चालू करता है। अब ऐसा होता क्यों है, इसकी कुछ वजह है। तो इसको अगर मैं डिस्कस करूँ तो आपको सिंपल बताता हूँ। देखो, अगर एक स्टॉक जैसे यहाँ पे ऐसे धीरे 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 नीचे आ रहा है तो क्या होता है ना कि जनरली मैक्सिमम, अ, लोग जो होते हैं वो लेट एंट्री करते हैं, इस जोन में एंट्री कर लेते हैं। अगर यहाँ पे एंट्री कर लेंगे तो होगा क्या, बेसिकली मार्केट में क्या होता है, ये लोगों ने जहाँ पे इन लोगों ने जो सेल किया हुआ है ये लोग अपना प्रॉफिट बुक करते हैं। तो प्रॉफिट बुक करने की वजह से क्या होता है, स्टॉक या स्क्रिप्ट अपना एक पुल बैक देती है। और ये पुल बैक मिलता क्यों है, <coughs> सॉरी, ये पुल बैक क्यों होता है, क्योंकि यहाँ लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। और दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे ये जानबूझ के भी होता है, क्योंकि जो लोगों ने यहाँ पे एंट्री की है लेट, ये जो वीक हैंड्स को बाहर निकालने के लिए जैसे ही स्टॉक ऊपर जाएगा फिर से ये लोग इनके स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे और फिर स्टॉक एक अपनी नई मूवमेंट कैरी करता है और फिर से नीचे चला जाता है। तो जनरली आपने बहुत बार देखा होगा कि आप जब भी सेल करते हो तो ये ऊपर चला जाता है, फिर अपने डायरेक्शन में फिर से मूव हो जाता है और आप बोलते हो आपका स्टॉप लॉस क्यों हिट हुआ। तो basically this was a pull back.
तो ये जो कॉन्सेप्ट है, इसी कॉन्सेप्ट पे आधार पे डिपेंड है कि मदर कैंडल के बाद एक इनसाइड बार बनना। तो इनसाइड बार बनने के बाद जब ब्रेकडाउन होता है तब हम एंट्री करते हैं। तो बेसिकली ये जो स्टॉप लॉस है ये भी पुल बैक है, इससे हम लोग बच सकते हैं। पुल बैक के बाद की एंट्री इसे कहते हैं सिंपली। तो यहाँ पे डायग्राम से आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे एक स्टॉक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। कॉन्ट्रैक्शन होने के बाद, प्राइस कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद it is ready for the new expansion और impulse move. So this is the basic and the concept behind the particular strategy. अब ये कॉन्सेप्ट आप सीख जाओगे ना तो आपको ट्रेड करने में और मजा भी आएगी और आप इसमें कुछ एडवांस वर्जन भी कर सकते हो, मतलब आपको कोई चेंजेस करने हैं तो आप आसानी से कर सकते हो। इसलिए कोई भी स्ट्रेटेजी या कोई भी सेटअप सीखने के पहले आपको उसका कॉन्सेप्ट समझना चाहिए। अब सिंपली यहाँ पे देखो, मैंने जैसे कहा आपको कुछ पॉइंट्स बताए, तो इनसाइड बार यहाँ पे देखो ये ऑलमोस्ट 80-90% है इस मदर कैंडल के, और यहाँ पे देखो ये इनसाइड बार है, ये ऑलमोस्ट 40% 30% के आसपास है। तो जनरली ऐसे जब ट्रेड मिलते हैं तो ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। ये आपको मैं चार्ट के ऊपर जाके भी ये सारी चीज़ें बताऊँगा, तब आपको ये चीज़ें क्लियर होगी। तो सिंपली हम लोग चलते हैं फ्रेंड्स हमारे चार्ट के ऊपर निफ्टी के, और हम लोग देखते हैं कि हम लोगों को कौन-कौन से ट्रेड कैसे कैसे मिले। अगर सिंपली आप देखोगे तो जो हमारा लास्ट सेशन है तो यहाँ पे आपको दिखेगा एक 15 मिनट की ग्रीन कैंडल बनी थी, ठीक है। अब यहाँ पे रेड कैंडल बनी, अब ये इनसाइड कैंडल इसके ऊपर जाएगा तो हमने बाय करना चाहिए, इसके नीचे अगर सेल करते हैं तो कर सकते हैं बट क्वांटिटी कम। तो यहाँ पे आपको छोटा सा वन इस टू वन का रिवॉर्ड मिला, और बट यहाँ पे हमारा सपोर्ट था, ये जो लेवल है ना 17,553 के आसपास सपोर्ट था, तो इस सपोर्ट की वजह से फिर से निफ्टी ऊपर के चला गया। अगर ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस आप यहाँ पे थोड़ा सा, मैंने जैसे आपको कहा कि इसको आप प्राइस एक्शन के साथ थोड़ा सा कंबाइन कर लोगे ना तो ऑटोमेटिकली आपको पता चलेगा, आप यहाँ पे एंट्री करते हो तो आपको यहाँ पे टारगेट होना चाहिए। अगर आप सिंपली हमारे Telegram चैनल पे जाके देखते हो तो आपको सिंपल दिखाई देगा कि हम लोगों को जो लेवल थी इसी दिन में यहाँ पे 17,510 टू 570 this was our support. तो हम लोग यहाँ पे लॉन्ग एंट्री प्लान कर रहे थे और मैंने यहाँ पे दिया भी था। सिंपली हमारा जो चैनल है दैट, uh, इसका नाम आप देख सकते हो, <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, TradeMaster Intraday. अब TradeMaster Intraday आप Telegram पे टाइप करोगे तो आपको ये चैनल मिल जाएगा, या सिंपली इसकी जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा। तो फ्रेंड्स ये फ्री चैनल है, अब मैं बहुत सारे अपने जो ट्रेड आइडियाज़ है, जो प्लान है यहाँ पे शेयर करता हूँ और मेंबर्स काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी करते हैं। आप देख सकते हो बहुत लोग यहाँ पे इसका एडवांटेज भी लेते हैं। तो सिंपल आप देख सकते हो कि हम लोग कैसे ट्रेड करते हैं। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप सिंपल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके नीचे ज्वाइन कर सकते हो। तो सिंपल हम चलते हैं हमारे निफ्टी के ऊपर। अब देखो उसके पहले सेशन में कंटिन्यू बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि जिस दिन ये स्ट्रेटेजी बनी उसी दिन। देखो पहले 15 मिनट की कैंडल बनी, फिर ग्रीन बनी, इसके नीचे प्राइस सेक्शन के हिसाब से देखो लो भी ब्रेक हुआ था प्रीवियस डे का, और यहाँ पे ये मदर कैंडल और बेबी कैंडल भी बनी थी। तो जैसे ही इनसाइड बार का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हो गया, हमने एंट्री किया, बहुत बड़ा मूव हमें इस साइड में मिला। अब यहाँ से फिर से देखोगे तो आपको और एक ट्रेड मिलेगा उसके पहले दिन।
यहाँ पे लो ब्रेक डाउन कर दिया, लो के नीचे ट्रेड कर रहा है, फिर एक रेड कैंडल बनी, एक छोटा सा पुल बैक आया, फिर यहाँ पे कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली आपको दिखेगा कि ये आपका मदर कैंडल है, बेबी कैंडल, इसके नीचे आपने ये किया, आपको 100 पॉइंट मिल गया। आपका जो एसएल है, आपको इतना बड़ा एसएल लगाने की जरूरत नहीं है, ग्रीन कैंडल के थोड़ा सा ऊपर या फिर ये रेड कैंडल बॉडी जो है इसके ऊपर एसएल लगा दो, आपका रिस्क रिवॉर्ड हमेशा मेंटेन रहेगा। अगर आप वो मदर कैंडल का रेंज अगर एसएल लोगे तो दिक्कत की बात हो सकती है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे आपको दिखाई देगी कि यहाँ पे निफ्टी गैप अप ओपन हुआ, नीचे आया। अब देखो कि अच्छा, बहुत अच्छे मोमेंटम के साथ निफ्टी गिरा हुआ है, मतलब शॉर्ट सेल हुआ था। अब यहाँ पे पहले एक ग्रीन कैंडल बनी, ग्रीन कैंडल बनने के बाद फिर से एक रेड कैंडल बनी और जितने भी सेलर्स का कॉन्सेप्ट मतलब इंटेंसिटी थी एब्सॉर्ब कर ली। तो यहाँ से आपको दिखाई देगा कि सेलर्स की जो इंटेंसिटी एब्सॉर्ब होती गई और धीरे धीरे निफ्टी पॉजिटिव होने लगा। और उसी समय पे आप देख सकते हो यहाँ 15 मिनट टाइम फ्रेम पे एक ग्रीन कलर की कैंडल बनी हुई है और यहाँ पे inside bar बना। तो जैसे ही inside bar पैटर्न बना, इसके ऊपर ब्रेकआउट होगा हुआ तो आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे one is to three point five के टारगेट मिल गए। अब देखो मैं जिस मदर कैंडल के स्ट्रेंथ की बात कर रहा था वो यहाँ पे है, आपको दिखाई देगा क्लियर। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सिंपली ये जो कैंडल है ये बुलिश है या बियरिश है, आप खुद बताओ। देखो बायर्स तो ऊपर लेके गए लेकिन सेलर्स भी काफ़ी स्ट्रांग थे तो फिर से निफ्टी को नीचे लेके आए। तो यहाँ पे बुलिश ग्रीन है तो बुलिश है, बट यहाँ पे ये इतनी बुलिश है नहीं तो इसके ऊपर ट्रेड करके कोई खास मतलब है नहीं। आप देख भी सकते हो दिन भर यहाँ पे कुछ प्रॉफिट आप लोगों को नहीं मिला। अब देखो सिंपली हम लोगों को ट्रेड करना है तो कैसे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। देखो अगर यहाँ पे जैसे इस स्ट्राइक प्राइस को हम लेते हैं, थोड़ा पीछे चलते हैं, अगर मुझे यहाँ पे ट्रेड करना होता तो हम लोग क्या ट्रेड कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हो 17,992 के आसपास हमें एंट्री करनी थी, तो आप सिंपल 18,000 का पुट बाय कर सकते हो at the money. OTM put generally buy करना अवॉइड करो, तो 18,000 का पुट बाय कर सकते थे। और आपका जो स्टॉप लॉस है आप स्पॉट पे देखो, जब भी स्पॉट यहाँ से ऊपर इस लेवल पे चला जाएगा तो आपको एग्जिट करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, आप दूसरा ट्रेड कैसे कर सकते हो, आप यहाँ पे एक तो पुट बाय करो 18,000 का, या फिर आप कॉल शॉर्ट करो। कॉल शॉर्ट कौन सा करना है, थोड़ा इस प्राइस के ऊपर, मतलब ये जो मदर कैंडल है ना, थोड़ा सा 18,100, 18,080, 18,080 के ऊपर अगर ये देखो हाई कहाँ पे 18,065 70, तो आप 18,100 का कॉल सेल कर सकते हो सिंपल इस स्टॉप लॉस के साथ, या फिर आप यहाँ पे फ्यूचर भी शॉर्ट कर सकते हो। <coughs> तो ऐसे आप इसे ट्रेड कर सकते हो। अगर हम सिंपली BANKNIFTY को देखें तो BANKNIFTY में बहुत अच्छे ट्रेड यहाँ पे बनते हैं। इस स्ट्रेटेजी में अगर कुछ स्टॉक देखते हैं हम लोग तो आप देख सकते हो। देखो फ्रेंड थोड़ा टाइम जाएगा बट आपको चीज़ें क्लियर होगी और आपको दिखेगा कि कैसे ट्रेड बनते हैं। और आप मेक श्योर कि वीडियो को आप कंप्लीट देखो, फिर ऐसा होगा कि आप थोड़ा सा देखते हो और फिर मुझे क्वेश्चन पूछते हो, या फिर कोई भी स्ट्रेटेजी सीखनी है तो कोई बताता है तो थोड़ा सा देख लेना चाहिए। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, बेरिश पैटर्न था, फिर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी। अब यहाँ पे एग्जैक्टली हमारे सपोर्ट पे आने के बाद यहाँ पे ऑलमोस्ट तय हो गया था, इसने यहाँ पे सपोर्ट है, तो इसी सपोर्ट के आसपास एक हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और that is called as एक्चुअली मदर कैंडल। अब भले ये रेड है बट ये रेड कैंडल पे ही भी हम लोग बुलिश साइड का ट्रेड कर सकते हैं because it forms at support, और बहुत अच्छा प्रॉफिट हमें ऊपर के डायरेक्शन में मिला। सिंपली अगर आप और देखोगे तो जैसे यहाँ पे एक कैंडल बनी, इसका ब्रेक डाउन नीचे हुआ और आपको वन इस टू वन भी नहीं मिला और आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो ऐसा नहीं कि इसमें स्टॉप लॉस हिट नहीं होते, इसमें भी स्टॉप लॉस हिट होते हैं। देखो एक बहुत अच्छा ट्रेड बना था जिस समय निफ्टी, BANKNIFTY ऑलमोस्ट 500-600 पॉइंट्स ऊपर गया था और ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स नीचे ड्रॉप हुआ था। अब देखो सबसे पहले यहाँ पे एक 15 मिनट टाइम फ्रेम पे ग्रीन कैंडल बनी, फिर इसके अंदर 1 2 3 कैंडल बनी हुई है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि एक कैंडल के बाद दूसरे कैंडल ने ही ब्रेकआउट करना चाहिए, तीसरे थर्ड या फोर्थ कैंडल ने भी किया तो भी चलेगा। इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया और ऑलमोस्ट यहाँ से आपको देख सकते हो कि 38,400 से ऑलमोस्ट 38,820, मतलब ऑलमोस्ट आप लोगों को यहाँ 400 पॉइंट की रेंज मिली। अब ऊपर जाने के बाद आप देख सकते हो कि उसकी स्ट्रेंथ कम होती गई। अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे इस हाई को अगर मार्क करते हैं, देखो यहाँ से फिर से एक ग्रीन कैंडल बनी आपको दिखाई देगा और इसके अंदर यहाँ पे एक रेड कैंडल है। तो हम लोग अगर इसके हाई और लो को मार्क करते हैं तो वैसे लॉजिकली देखा जाए तो इसके ऊपर जब जाएगा तो बाय करना चाहिए, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इसके नीचे आए तो सेल करना चाहिए या नहीं, तो हमें देखना पड़ेगा कि यहाँ पे कौन सा रेजिस्टेंस है या नहीं। तो आप सिंपल अगर पीछे आओगे तो आपको क्लियर होगा कि ये जो लेवल हमने मार्क की हुई है बेसिकली it was resistance. जब BANKNIFTY ऊपर गया तो यही से शॉर्ट सेल हुआ था, आप देख सकते हो। तो अगर यहाँ से नीचे आया था BANKNIFTY तो it was like a resistance. तो इस रेजिस्टेंस में ये पैटर्न बना हुआ है, तो आप नीचे के साइड में भी ट्रेड कर सकते हो। अगर आप देखोगे नीचे के साइड में ट्रेड करने के बाद आप लोगों को यहाँ से अगर आप पॉइंट कैप्चर कितने मिले होंगे आप लोगों को, वन स्ट्रोक में यहाँ से ऑलमोस्ट 550 पॉइंट्स की नीचे के साइड में BANKNIFTY ने मूव की। तो जब भी मार्केट ट्रेंडिंग होता है तो बहुत अच्छे ट्रेड आपको यहाँ पे मिलते हैं। अब देखो फ्रेंड्स, अगर आपको स्टॉक को ट्रेड करना है तो आप लोगों को 15 मिनट टाइम फ्रेम यूज करना है, लेकिन कुछ स्टॉक जो ऐसे कैंडल बनाते हैं साइडवेज तो आप उस स्टॉक को अवॉइड करो, मतलब स्टॉक ट्रेंडिंग होना चाहिए, अच्छे मूवमेंट देने वाला चाहिए। अब आप स्टॉक में ढूंढोगे, निफ्टी और BANKNIFTY में करोगे तो सिंपल आप स्पॉट का चार्ट देखने वाले हो, आप उससे ही ट्रेड कर सकते हो, आपको कोई स्कैनर की यूज़ नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप स्टॉक को ट्रेड करना चाहते हो तो आपको एक स्कैनर लग सकता है, क्योंकि आप इतने स्टॉक कैसे देखोगे। तो सिंपल अगर आप चार्टलिंक के स्कैनर पे चले जाओगे तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी टाइप करके रखा हुआ है, आप स्कैनर पे चले जाओगे तो सिंपल ये जो पैटर्न है ये आप लिख लेना। <coughs> यहाँ पे देखो जैसे मैं लिखता हूँ वैसे ही करना है आपको। अभी यहाँ पे हमने जीरो, फिफ्टीन मिनट किया हुआ है, हाई किया हुआ है, तो आपको सिंपल यहाँ पे लो करना है। लो करने के बाद यहाँ पे जैसे हमने लेस देन और इक्वल टू किया तो हम ग्रेटर देन और इक्वल टू करते हैं। उसके बाद में फिर से हम लोगों को लो सिलेक्ट करना है। देखो जैसे ऊपर का है वैसे हम लोगों को नीचे करना है। अभी ये हम लोगों ने यहाँ पे लेटेस्ट है तो आप simple 15 minute time frame select करना है, 15 मिनट लो। अभी यहाँ से लेटेस्ट पे फिर से 15 मिनट कर देना है।
और ये जो जीरो है इसको माइनस वन कर देना है, तो प्रीवियस कैंडल मीनिंग होता है। अगर आप इसको लगा, मतलब ये जो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सिंपल ये चार्ट लिंक पे जाके सेव भी कर दोगे, आप इसके अलर्ट भी लगा सकते हो और आप सिंपल रन करोगे तो आपको लाइव मार्केट में यहाँ पे कौन से स्टॉक मिल रहे हैं ये यहाँ पे आपको मिल जाएगा जब भी आप इसको स्कैन करोगे। तो जैसे बजाज ऑटो, हिंडाल्को, पावर ग्रिड, ये सारी चीज़ें स्टॉक बता रहा है। तो सिंपल आप इस स्कैनर का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आपको चाहिए तो मैं इसको टाइप करके नीचे दे दूंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये जितना भी मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई स्ट्रैटेजी के बारे में, तो आपको ये पसंद आ रहा होगा, आपको अच्छा लगा होगा, तो मेक श्योर आप hit the like button. And friends, आपको ये वीडियो कैसा लगा या फिर उसमें आपको कुछ और कोई टॉपिक के ऊपर आपको आ, मतलब कोई वीडियो चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लगता है तो कमेंट सेक्शन में आप जब कमेंट करते हो तो basically it gives us motivation कि हम लोग जो काम कर रहे हैं उसका मोटिवेशन मिलता है और उससे ज़्यादा कुछ है नहीं। So friends, thank you for listening the video, thank you once again.